तो आइए मित्रों, ब्रेक के बाद फिर आपका स्वागत है और आप देख रहे हैं जय महाराष्ट्र। अब अगली राशि पर बढ़ते हैं, बात करते हैं धनु राशि की। गुरुदेव की अपनी राशि, गुरु सूर्य की राशि में उत्तम लाभ के योग बना रहे हैं। जो बच्चे IAS, IPS officer या आर्मी, नेवी ज्वाइन करना चाहते थे, उनके लिए बहुत ही बढ़िया योग है। आप टेस्ट में भी पास हो जाओगे, आप मेडिकल में भी पास हो जाओगे, आप जीके में भी पास हो जाओगे। तो लगे रहिए परिश्रम करने, क्योंकि कहीं ना कहीं परिश्रम से ही आगे बढ़ पाएंगे, क्योंकि धनु राशि के ऊपर भी साढ़े साती है, मैंने अभी बोला है आपको। साईं की आराधना करें। आज का दिन 70% उत्तमता भरा। पीले रंग का उपयोग करें और भाग्य अंक है 9। आगे बढ़ते हुए मकर राशि की बात करते हैं। शनिदेव की अपनी राशि, शनिदेव का अपना घर। समय जरूर अनुकूल है, मगर कहीं ना कहीं ऑफिस में, व्यापार की जगह पर, राजनीति में षड्यंत्र भी होता है आपके साथ। और इस षड्यंत्र से बचने के लिए भोलेनाथ की आराधना, क्योंकि वही एक नाथों के नाथ, देवों के देव हैं जो हर तरह से इवन मृत्यु तक को जीत सकते हैं। इसीलिए कहते हैं ना, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधना मृत्युर्मोक्ष्यमामृतात्। समय अनुकूल जरूर है, पर षड्यंत्रों से बचकर रहना है। आंखें खोलकर, कान खोलकर सुन देखने हैं। 50 से 60% उत्तमता भरा दिन। काले रंग का उपयोग और भाग्य अंक है 11। आगे बढ़ते हुए कुंभ राशि की बात करते हैं। मित्रों के साथ, सहेलियों के साथ में कोई नया कार्य शुरू करने के योग बने हुए हैं। धन का संयोजन भी हो रहा है, धन भी कहीं ना कहीं से इकट्ठा हो जाएगा, चाहे बैंक से हो, चाहे मित्रों के माध्यम से हो। कुंभ राशि वालों के लिए व्यापार के शुरू होने के योग बना रहा है। नौकरी पेशा वालों के लिए भी दिन अच्छा है, समय अनुकूल है। भोलेनाथ की आराधना करते रहिए। 70% उत्तमता भरा दिन। आकाशी स्काई ब्लू कलर का इस्तेमाल करें और भाग्य अंक है 8। तो आइए मित्रों, आगे बढ़ते हुए आखिरी राशि की बात करते हैं। बात करते हैं मीन राशि की। थोड़ी सी रेस्टलेस रहेगी, आपने देखा होगा मछली आपके राशि का चिन्ह है, तो रेस्टलेसनेस जैसे पानी हिलता रहता है, इस तरह आपके इस दिन में भी आज हलचल रहेगी, वॉलेटिलिटी रहेगी। मगर शेयर मार्केट में धन लाभ के योग, जो लोग म्यूचुअल फंड, बैंकिंग, इंश्योरेंस में काम करते हैं, उनको कोई बड़ा कमीशन, बड़ी नौकरी, पगार में उन्नति मिल सकती है।
ऑन the whole 60% उत्तमता भरा दिन। सिल्की सफेद, चमकते हुए किसी सफेद रंग का इस्तेमाल कर लें और भाग्य अंक है 1। तो ये थी आज की 12 राशियां और उनका फलादेश और गोचर। मैं पंडित राजकुमार शर्मा कल फिर मंगलवार के दिन गणपति बप्पा की आराधना करते हुए आपके समक्ष आपका मार्गदर्शन देकर लेते हुए हाजिर हो जाऊंगा। तब तक हरिओम।